नमस्कार दोस्तों, मैं शिवम कुशवाहा आपका स्वागत करता हूँ pro guide CS चैनल में। तो हम देख रहे हैं कंप्यूटर फंडामेंटल कोर्स। तो आज हमारा चौथा या कहें तो चौथा वीडियो है जिसके अंदर हम लोग देख रहे हैं computer fundamentals. तो जो हमारा पिछला वीडियो था उसमें हम लोगों ने देखा था कि जो कंप्यूटर के कहा जाए तो क्या होता है, उसके क्या एडवांटेज डिसएडवांटेज और आ, बाकी चीज़ें हमने देखा था कि कंप्यूटर की कौन कौन सी जनरेशन होती है, किस जनरेशन में क्या इंप्रूवमेंट हुआ, क्या चेंजेस हुए, ये सब हम लोगों ने जो हमारा पिछला वीडियो था उसमें हमने कवर कर लिया था। आज हम लोग देखने वाले हैं जो Computer Input Devices हैं, क्योंकि देखा आपने, हमने जैसे शुरुआत में डेफिनेशन बताया था कि कंप्यूटर क्या होता है, एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होता है, it can take some inputs and process them and give some output. तो क्या करता है, कुछ इनपुट लेता है कंप्यूटर और उसका कुछ आउटपुट देता है। तो वही आज हम लोग देखने वाले हैं कि कंप्यूटर के जो इनपुट डिवाइस हैं वो कौन कौन से हैं, किससे इनपुट लेता है और फिर उसको प्रोसेस करके कहाँ पे आउटपुट देता है, कैसे आउटपुट देता है, ये सब हम लोग देखने वाले हैं, कौन कौन से इनपुट डिवाइसेस हैं और कौन कौन से आउटपुट डिवाइसेस हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने कीबोर्ड लिया है, इनका मैंने बहुत सारा डीप में लिखा नहीं है, आप अगर गूगल में या कहीं आप सर्च करेंगे तो आपको लिखने के लिए काफ़ी कुछ मिल जाएगा। अभी आप समझ लीजिए कि कैसे ये इनपुट डिवाइस है। तो कीबोर्ड इनपुट डिवाइस क्यों है, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, हम लोग कीबोर्ड से कुछ मतलब कंप्यूटर को हम लोग कुछ काम देते हैं, इंस्ट्रक्शन देते हैं। तो इनपुट डिवाइस का मतलब ये है, कुछ इंस्ट्रक्शन लेता है, कुछ डाटा लेता है, वो क्या करता है, उसको प्रोसेस करता है। तो इनपुट में क्या होता है, कीबोर्ड होता है, आप कीबोर्ड में कीबोर्ड से आप कुछ लेते तो है नहीं, आप कीबोर्ड से कंप्यूटर कुछ देते हैं, जैसे कुछ ए बी सी डी और जो भी आप टेक्स्ट लिखते हैं, कैरेक्टर होता है, कुछ नंबर्स होते हैं, ये जैसे यहाँ पे नंबर है, कुछ कैरेक्टर हो गए, कुछ सिंबल हो गए, ये सब क्या कहते हैं, आप कंप्यूटर को कीबोर्ड के द्वारा कुछ इंस्ट्रक्शन देते हैं, कुछ काम देते हैं, वो क्या करता है उसको फिर प्रोसेस करके अगर आपने ए दबाया तो उसको क्या करेगा, वहाँ पे प्रोसेस करेगा और उसका आउटपुट हमें दे देता है। ठीक, फिर आगे बढ़ते थे, यहाँ पे देखिए माउस दूसरा, तो माउस कैसे होता है, माउस से भी आप क्या करते हैं, कुछ काम आप क्या करते हैं कंप्यूटर को देते हैं। अभी जैसे मैंने यहाँ पे एक लाइन खींचा, ये क्या हुआ, एक काम मैंने माउस को दिया कि यहाँ पे क्या करना है, एक लाइन खींचना है, उसको जो सॉफ्टवेयर है उसके हिसाब से वो माउस को प्रोसेस करेगा कि माउस की जो कमांड आई है उसको प्रोसेस करना है और स्क्रॉल करना, वो करना, ये सब क्या है, यहाँ पे देखिए स्क्रॉलर होता है, कुछ की होती हैं, तो ये सब क्या होता है कि हम लोग क्या कहते हैं, कंप्यूटर कुछ काम देते हैं, इसलिए क्या है माउस जो है इनपुट डिवाइस है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, आगे आता है स्कैनर। स्कैनर क्या होता है कि जैसे आप देखे होंगे कहीं फोटो कॉपी कराने जाते हैं तो उसके ऊपर एक स्कैनर लगा होता है, उसको आपका डॉक्यूमेंट जो है वो रखते हैं और उसको प्रिंट आउट कर देते हैं। तो ऐसे स्कैनर होता है। कभी कभी आप देखे होंगे जब बहुत सारे आप प्रिंटर आते हैं जिसमें स्कैनर और प्रिंटर दोनों सेम रहता है, पर उसके ऊपर देखे होंगे एक ऐसा ग्लास सा रहता है, उसके ऊपर आपका डॉक्यूमेंट रखा जाता है। जब कोई फॉर्म भरने जाते हैं आप तो आपका डॉक्यूमेंट रखा जाता है, उसको स्कैन किया जाता है और वो क्या किया जाता है, कहीं अपलोड किया जाता है। जब आप गवर्नमेंट फॉर्म या कोई एग्जाम फॉर्म भरने जाते हैं तो वहाँ पे जो आपकी फाइल या कुछ डॉक्यूमेंट है वो स्कैन किए जाते हैं। तो स्कैनर क्या होता है, एक इनपुट डिवाइस होता है जहाँ से हम लोग क्या करते हैं, कंप्यूटर को कुछ इनपुट देते हैं। इनपुट मतलब हम लोग क्या कर रहे हैं, एक उसको पेज दे रहे हैं कि ये पेज है, इसको आपको स्टोर करके रखना है। ठीक, तो ये क्या है, कंप्यूटर का हम लोग कुछ इनपुट दे रहे हैं, इसलिए ये इनपुट डिवाइस है।
फिर आता है ग्राफिक टैबलेट। तो ये ग्राफिक टैबलेट क्या होता है, जैसे आप देखे होंगे बहुत सारे स्क्रैचेस बनते हैं, डिजाइनिंग होती है और बहुत सारा काम जो होता है वो कहाँ से होता है, ये एक ग्राफिक टैबलेट होता है, इसमें एक पेंसिल होती है। तो ये क्या होता है कि जब हम यहाँ पे कुछ वो करते हैं, लाइनें खींचते हैं, तो क्या होता है हमारी स्क्रीन पे या जो ग्राफिक वाला सॉफ्टवेयर है उसके अंदर ये प्रिंट होता रहता है। तो क्या होता है ग्राफिक टैबलेट में क्या होता है, हम लोग पूरी डिजाइनिंग यहाँ से अपना पेन चला के और कंप्यूटर में यूज कर सकते हैं। अगर हम माउस से करेंगे, देखिए यहाँ पे मैं अगर एक गोला बनाऊँ, ये देखिए, तो ये माउस से बनाने में बहुत मुश्किल होगा, पर अगर मैं एक पेन से बनाऊँ तो हो सकता है ये बहुत काफ़ी एक्यूरेट बने। और बहुत सारे शॉर्टकट मिल जाते हैं कीबोर्ड में। हमारा जो हमारा माउस होता है उसमें लगभग थ्री टू फोर बटन होती हैं, जिसे हम लोग कंप्यूटर जो माउस है उसको क्या वो कंट्रोल करते हैं। देखिए यहाँ पे कई सारे की होती हैं, बटन्स होती हैं, जिससे हम लोग क्या करते हैं, जो हमारा ग्राफिक्स या डिजाइनिंग हम लोग कर रहे हैं वो उसको हम लोग कंट्रोल करते हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं तो आगे आता है यहाँ पे माइक्रोफोन। माइक्रोफोन क्या होता है, ऐसे ही माइक होता है। तो माइक्रोफोन का ये भी एक इनपुट डिवाइस है। क्यों है? क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, कुछ कंप्यूटर को कंप्यूटर को प्रोसेस करने के लिए, साउंड को प्रोड्यूस करने के लिए हम लोग पहले क्या करते हैं, उसमें कुछ इनपुट डालते हैं, माइक से कुछ बोलते हैं, तो क्या होता है उसको रिकॉर्डिंग होती है। तो क्या होता है, रिकॉर्डिंग करना क्या है, एक इनपुट का काम है। ठीक, आउटपुट का काम क्या होता है, बोलना, स्पीक करना। पर यहाँ पे क्या हो रहा है, ये इनपुट ले रहा है, कुछ काम ले रहा है, तो ये क्या होगा, एक इनपुट डिवाइस होगा। इससे हम लोग यहाँ से ये पेन ड्राइव या और बहुत सारे जो थ्री पॉइंट फाइव एम जैक और बहुत सारा कुछ होता है उससे कनेक्ट करते हैं और हम लोग क्या करते हैं, कंप्यूटर को कुछ काम देते हैं। काम का मतलब यही है कि हम लोग बोलते हैं, उसको प्रोसेस करके और स्टोर करता रहता है कि जो भी हमने बोला वो सेव होता रहता है। तो ये एक माइक्रोफोन भी एक इनपुट डिवाइस है। ठीक, फिर आता है bar code reader. Bar code reader आप देखे होंगे शॉपिंग मॉल में ऐसे बहुत सारे कोड होते हैं जिसको स्कैन कर करके हमारा बिलिंग की जाती है। और भी आप क्यू आर कोड स्कैनर भी बार कोड की तरह ही होता है। क्यू आर कोड भी ऐसे ही होता है कि यहाँ पे ऐसे बॉक्स बॉक्स होते हैं, उनको भी स्कैन किया जाता है। आप मोबाइल से स्कैन करते होंगे, देखेंगे। तो ये क्या होता है, एक इनपुट डिवाइस होता है, आउटपुट नहीं होता, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, हम लोग कंप्यूटर को कुछ दे रहे हैं, ठीक, दे रहे हैं, ले नहीं रहे हैं। लेंगे तो क्या होगा कि वो आउटपुट कहलाएगा। हम लोग क्या कर रहे हैं, दे रहे हैं, तो इनपुट कर रहे हैं उसके अंदर। तो कंप्यूटर क्या करता है, कुछ इनपुट लेता है, तो ये इनपुट ऐसे ही होता है, यहाँ पे वो रहता है, यहाँ से क्या करता है, ये जो सीरियल नंबर यहाँ पे देख रहे हैं आप ये, तो ये क्या करता है, कुछ सीरियल नंबर जो है इसको लेता है और उसको प्रोसेस करके उसका आउटपुट हमें दिखा देता है। ठीक, तो ये क्या है, ये इनपुट डिवाइस है। तो बार कोड रीडर हो गया। फिर आगे बढ़ते हैं, आगे आता है ये मैग्नेटिक इंक कार्ड रीडर। ये आप देखे होंगे जो यहाँ पे क्या होता है, हम लोग जो एटीएम कार्ड यूज़ करते हैं सेम टू सेम उसी तरीके से कार्ड होता है ये यहाँ पे। तो हम लोग क्या करते हैं, कार्ड जो है उसको यहाँ पे ऐसे स्वाइप करते हैं, उसका जो भी एंट्री की गई है, जो मैग्नेटिक कार्ड हो जाता है, आप देखे होंगे चिप होती है, उसमें स्कैन करते हैं हम लोग।
एटीएम कार्ड में ब्लैक कलर की एक पट्टी होती है, तो वो पट्टी जो होती है वो वही ink card reader, ink card होता है, वो इंक कार्ड होता है। और ये जो होता है ये क्या होता है, रीडर होता है, वो जो इंक कार्ड है उसको रीड करने वाला होता है। ये हमारे वो जो हमारा कंप्यूटर या लैपटॉप है उससे कनेक्ट हो जाता है और यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, जो कार्ड है उसको स्वाइप करते हैं तो उस कार्ड के अंदर जो भी सीरियल नंबर डला है, जो भी हम लोगों ने स्टोर करा है, क्योंकि वो एक उसके अंदर थोड़ी सी चिप टाइप में होता है, स्टोर होता है, कुछ डाटा स्टोर होता है, आपका सीरियल नंबर हो गया और ऐसी ऐसी छोटी छोटी चीज़ें स्टोर होती है। ठीक, नाम स्टोर हो गया या फिर कोई नंबर हो गया, कुछ अकाउंट बैलेंस रीड हो गया, तो छोटी छोटी चीज़ें स्टोर होती हैं। ठीक, तो ये क्या होता है, यहाँ पे उसको यहाँ से इनपुट लेता है, कार्ड के जो भी पूरा डिटेल है वो सब क्या होता है इनपुट में लेता है और उसको प्रोसेस करता है। तो ये जो इंक कार्ड रीडर है ये भी एक आ, एक इनपुट डिवाइस है। ठीक, समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, आगे ये है वेबकैम। वेबकैम आप अच्छे से जानते होंगे, कंप्यूटर या लैपटॉप में होता है, छोटा सा लैपटॉप में होता है, और जो हमारा पीसी या कंप्यूटर होता है उसमें हमें इस तरीके से एक लेना पड़ता है, जो हमारे जो कंप्यूटर है उसमें लगा के हम लोग वीडियो कॉलिंग कर सकते हैं। तो ये वेबकैम कैसे इनपुट डिवाइस है, क्योंकि हम लोग क्या कर रहे हैं, कंप्यूटर को कुछ दे रहे हैं। ठीक, वेबकैम से क्या हो रहा है, कुछ रिकॉर्डिंग हो रही है, हमारा जो वीडियो है वो क्या हो रहा है, कंप्यूटर में जा रहा है। ठीक, तो अगर कंप्यूटर से आ रहा होता तो ये क्या हो जाता, आउटपुट हो जाता। अभी क्या है, जा रहा है, कुछ वीडियो हमने जो रिकॉर्डिंग करा है वो कहाँ जा रहा है, कंप्यूटर में जा रहा है। तो वो क्या होगा, वह इनपुट डिवाइस होगा, क्योंकि यहाँ से कुछ जा रहा है। आ रहा होता तो क्या होता, आउटपुट होता है। तो वेबकैम भी एक एग्जाम्पल है ये इनपुट डिवाइस का। फिर आता है गेम कंट्रोलर। गेम कंट्रोलर ये ऐसा आपने देखे होंगे, कोई भी गेम कंट्रोल करने काम आता है, आगे पीछे स्पीड तेज करना, और गेम खेलते होंगे आप तो आप जानते होंगे इसके बारे में। तो गेम कंट्रोलर क्या होता है, ये भी एक इनपुट डिवाइस होता है, क्योंकि हम लोग क्या कर रहे हैं, गेम को कंट्रोल कर रहे हैं कैसे, इनपुट द्वारा। जैसे कीपैड से हम लोग गेम खेल सकते हैं, ऐसे ही ये गेम कंट्रोलर होता है जिसको हम लगा के और बहुत सारा गेम का जो कंट्रोल है अब बहुत आसानी से छोटे चीज़ में हम लोग काबू कर सकते हैं। तो क्या होता है, ये एक इनपुट डिवाइस होता है, हम लोग कंप्यूटर को कुछ काम देते हैं कि जो कार है उस स्पीड बढ़नी चाहिए, जो वॉल्यूम है वो तेज़ होना चाहिए, और बहुत सारी चीज़ें जो है हम लोग कंट्रोल करते हैं। तो ये गेम कंट्रोलर हो गया। फिर आता है जॉयस्टिक। तो जॉयस्टिक कैसे काम करता है, जॉयस्टिक होता है, आप देखे होंगे कहीं प्लेन कंट्रोल करना है, और जो ट्रेनिंग होती है आप देखे होंगे एरोप्लेन चलाने के और बहुत सारे जो काम होते हैं वो क्या होता है, जॉयस्टिक के द्वारा होता है। उसके अंदर बहुत सारी की होती है, मतलब बटन्स होती हैं, जिससे हम लोग क्या करते हैं, कुछ कंप्यूटर को कमांड देते हैं कि जो हमारा फ्लाइंग जेट है और या फिर कोई गेम खेल रहे हैं तो उसमें क्या होता है कि आ, हम लोग बहुत सारे जो आ, कहा जाए तो पार्ट्स है उसको कंट्रोल करते हैं। तो ये सब क्या होता है, जॉयस्टिक भी क्या होता है कि इनपुट डिवाइस होता है, जिससे हम लोग कंप्यूटर को काम देते हैं कि ये कमांड जो है तो ऐसी करनी है। ठीक, तो समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं।
फिर आता है आउटपुट डिवाइस, ये तो आउटपुट डिवाइस में क्या होता है, मॉनिटर होता है। तो मॉनिटर कैसे होता है, हम लोग जो काम करते हैं वो कहाँ दिखता है, मॉनिटर में। तो क्या होता है, हमें दिखता है। कंप्यूटर से हम लोग कुछ देते नहीं है उसको, लैपटॉप जो हम लोग जो हमारा मॉनिटर होता है उससे हम लोग कुछ काम कंप्यूटर को नहीं देते हैं। टच स्क्रीन में क्या होता है, वो जो टच होता है वो काम देता है, हम लोग मॉनिटर से काम नहीं देते हैं। तो मॉनिटर जो होता है वो क्या होता है, एक आउटपुट डिवाइस होता है जहाँ से हम लोग कुछ कंज्यूम करते हैं, कुछ लेते हैं, कुछ देते नहीं है। जो कंप्यूटर उसको काम नहीं देते, हम लोग उसका जो किया हुआ काम है वो हम लोग देखते हैं, समझते हैं। तो ये मॉनिटर जो है ये भी आउटपुट डिवाइस हो जाएगा। फिर आता है प्रिंटर। तो प्रिंटर कैसे होगा, प्रिंटर में देखिए यहाँ पे जैसे ये हम लोग क्या करते हैं, कुछ डॉक्यूमेंट फाइल बनाए, फाइल बनाने के लिए हम लोगों ने क्या यूज करा, कीबोर्ड यूज करा और कुछ डिजाइनिंग हम लोगों ने माउस के द्वारा सारा चीज़ यूज करा हमने। अब वो क्या हो गया, इनपुट तो ले लिया, अब उसको आउटपुट कैसे होता है, यहाँ पे जो हम लोगों ने उसका डिजाइनिंग करा था या हमने बनाया था उसका प्रिंट आउट ले रहे हैं। तो क्या होता है, हम लोग कुछ ले रहे हैं, मतलब क्या ये आउटपुट डिवाइस है। ठीक, समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, आगे आता है प्लॉटर। ठीक, प्लॉटर क्या होता है, आप बड़े बड़े पोस्टर देखते होंगे, प्रिंटर का ही एक वैरायटी है। ये क्या होता है, काफ़ी बड़े बड़े पोस्टर होता है। प्रिंटर में कुछ A four size, A seven, A six ऐसे साइज के होते हैं, पर यहाँ पे ये प्लॉटर जो है ये काफ़ी बड़ा होता है। तो ये क्या करते हैं, हम लोग बड़े बड़े पोस्टर यूज कर निकालने के लिए ये यूज करते हैं। ठीक, तो समझ में आया होगा, प्रिंटर और प्लॉटर लगभग सेम वो होता है, काम होता है, पर उसमें क्या होता है, हम लोग छोटी छोटी पेजेस जो है वो यूज होते हैं, इनमें हम लोग बड़े बड़े पोस्टर निकालते हैं। फिर आता है मल्टीमीडिया एंड प्रोजेक्टर स्क्रीन। तो ये प्रोजेक्टर स्क्रीन क्या होती है, जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं घर में यूज होता है, आप ऑफिस में या कॉलेज जाते होंगे तो वहाँ पे एक प्रोजेक्टर लगा होता है जिससे हम लोग प्रोजेक्टर वो करते हैं। तो ये क्या होता है, मॉनिटर की तरह काम करता है, कुछ आउटपुट देता है हमें। प्लॉटर भी क्या करता है, आउटपुट देता है। जो ये प्रोजेक्टर है ये भी कुछ आउटपुट देता है, कुछ जो हम लोग है उसमें कुछ वीडियो रिकॉर्डिंग करके रखें उसको क्या करता है, आउटपुट देता है, उसको दिखाने का काम करता है। तो जो आउटपुट डिवाइस है वो क्या है, ये जो स्क्रीन प्रोजेक्टर है वो भी एक आउटपुट डिवाइस है। ठीक, समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, आगे आता है स्पीकर। तो स्पीकर कैसे है, क्योंकि हम लोग जब माइक से रिकॉर्डिंग करते हैं वो तो इनपुट में हो गया, तो उसको जो हमने रिकॉर्डिंग करा उसको सुनने के लिए क्या होता है, स्पीकर होता है, तो हम लोग उसको आउटपुट बोलते हैं क्योंकि हम उससे कुछ ले रहे हैं, कंज्यूम कर रहे हैं। हम लोग स्पीकर से कंप्यूटर को कुछ काम नहीं दे रहे हैं, हम लोग क्या कर रहे हैं, उससे कुछ ले रहे हैं, साउंड जो उससे प्रोड्यूस हो रही है हम लोग क्या कर रहे हैं, उसको सुन रहे हैं। तो जो कंप्यूटर का वो है, क्या बोलते हैं, स्पीकर है, वो क्या है, एक आउटपुट डिवाइस है। फिर ऐसे आता है हेडफोन। हाँ, हेडफोन का भी यही काम है, जब आउटपुट आप कुछ रिकॉर्डिंग करते हैं, कुछ गाना हो गया और म्यूजिक हो गया, ये सब क्या है हम लोग सुनते हैं। तो क्या करते हैं, हम कंप्यूटर से कुछ लेते हैं, हम लोग कंप्यूटर को कुछ देते नहीं, हम लोग क्या करते हैं, कंप्यूटर से कुछ इनपुट लेते हैं और जो आउटपुट है उसको हम लोग कंज्यूम करते हैं। तो हेडफोन भी एक आउटपुट डिवाइस है। फिर आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे आता है साउंड कार्ड। तो यहाँ पे जैसे आप स्पीकर यूज करते हैं उसको और अच्छी क्वालिटी का साउंड निकालने के लिए क्या होता है, एक साउंड कार्ड होता है। ये कुछ इस तरीके से दिखता है, ये कार्ड होता है एक, इसको हम लोग क्या करते हैं, कंप्यूटर में लगा देते हैं। तो कंप्यूटर में लगाने के बाद क्या होता है, कुछ हमारे पास बहुत सारे पोर्ट आ जाते हैं साउंड के लिए, जैसे यहाँ पे दिया हुआ है।
तो इससे क्या होता है, हम लोग इनपुट भी लेते हैं और आउटपुट भी लेते हैं, पर मेनली जो है आउटपुट होता है साउंड कार्ड में कि जो हमारा जो साउंड क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है, बैलेंस्ड आए, हम लोग और अच्छे सुन पाएँ, जो भी छोटी छोटी बारीक साउंड है उनको हम लोग अच्छे सुन पाएँ। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, साउंड कार्ड यूज़ करते हैं ताकि जो साउंड की क्वालिटी है वो काफ़ी इंप्रूवमेंट हो जाए। तो साउंड कार्ड कंप्यूटर में लगा होता है, आप देखे होंगे पीछे साइड होता है, कुछ कुछ में बिल्ट इन होता है, कुछ कुछ में अलग से लगा के आप और अच्छी क्वालिटी वाला साउंड ले सकते हैं। क्योंकि देखिए यहाँ पे क्या होता है, बेस के लिए अलग होता है, रियर के लिए अलग होता है, फ्रंट के लिए अलग, बहुत सारे जो हैं अलग अलग स्पीकर के लिए अलग अलग पोर्ट होते हैं ताकि आप और अच्छे साउंड सुन सके। तो साउंड कार्ड हो गया, फिर आता है वीडियो कार्ड। तो साउंड कार्ड के द्वारा क्या होता है, हम लोग कुछ साउंड लेते हैं, इसलिए इसको भी हमने आउटपुट में रखा है। फिर वीडियो आउट, ये वीडियो कार्ड क्या होता है, आप ग्राफिक कार्ड सुने होंगे, वो एक वीडियो कार्ड ही होता है। इससे क्या होता है कि जैसे आप एक मॉनिटर पहले कनेक्ट करते थे, पर आपने यहाँ पे देखिए यहाँ पे चार ये एच डी एम आई पोर्ट दी हुई है और भी बहुत सारे पोर्ट दिए हुए हैं। इससे क्या होता है कि आप मल्टीपल डिवाइस कनेक्ट कर सकते हैं, बहुत सारे लैपटॉप मतलब एक कंप्यूटर में बहुत सारे डिस्प्ले कनेक्ट कर सकते हैं ताकि और भी अच्छा एक्सपीरियंस हो सके। तो ये क्या है, एक आउटपुट डिवाइस है जिसे हम लोग क्या करते हैं, कुछ लेते हैं, हम लोग क्या करते हैं, बहुत सारे डिवाइस कनेक्ट करके हम लोग उससे आउटपुट लेते हैं। ठीक, तो वीडियो कार्ड हो गए, ये भी आउटपुट डिवाइस है। तो बस अभी इतना ही। अगर आप वीडियो पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब करें, और अगर कोई क्वेश्चन हो तो ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, तो आप इससे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो आपको कॉल नहीं करना है, इसमें केवल व्हाट्सएप करना है, या फिर आप टेलीग्राम यूज़ करते हैं तो टेलीग्राम, और अभी हमने सिग्नल का भी ऑप्शन डालने वाले हैं तो आप सिग्नल द्वारा भी मैसेज कर सकते हैं। ठीक, तो अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।